Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number 29, the difference between inside and outside surfaces of a cylindrical tube 14 centimetre long is 88 square centimetre. If the volume of the tube is 176 cubic centimeter, find the inner and outer radius of the tube. मतलब कह रहा है कि डिफरेंस दे दिया है किसका, inside and outside surfaces का। सरफेसेस लिखा है मतलब कि Surface Areas समझिएगा, Surface Areas. तो inside एंड आउटसाइड मतलब कि एक यदि ट्यूब रहेगा, cylindrical tube है, तो cylindrical tube का आउटसाइड का एक सरफेस होगा और एक inside का सरफेस होगा, तो दोनों का डिफरेंस दे दिया है, Surface Areas का डिफरेंस कितना, 88 स्क्वायर सेंटीमीटर और 14 सेंटीमीटर लॉन्ग है। ये क्या, ये ट्यूब जो है ना, ये, अ, कितना 14 सेंटीमीटर लॉन्ग है, यहाँ से यहाँ तक क्या है, 14 सेंटीमीटर है। This is 14 centimetre long and, ठीक है। उसके बाद क्या बोला है कि if the volume of the tube is 176 cubic centimetre, find the inner and outer radii of the tube. तो इसमें जो है inner and outer radii find करना है। तो इनर रेडियस क्या होता है, देखिए यहाँ से लेकर के, मतलब ये जो डायमीटर होता है वो यहाँ से लेकर के यहाँ तक होता है इनर डायमीटर। आउटर डायमीटर जो होता है यहाँ से यहाँ तक होता है। इनर रेडियस जो होता है वो यहाँ से लेकर यहीं तक होता है। और ये जो इनर रेडियस को हम मानते हैं स्मॉल are से, ठीक है। और कैपिटल आर जो होता है वो यहाँ से लेकर यहाँ तक होता है, ठीक है। This is capital R. तो स्मॉल are और कैपिटल आर हमें यही फाइंड करना है। क्या करना है, find the inner and outer radii of the tube. तो चलिए सॉल्व करते हैं। देखिए जो दिया रहता है ना उसी के हेल्प से हम सॉल्व कर पाते हैं। तो पहले पहले बोला है कि डिफरेंस दे दिया है inside and outside, uh, cylindrical tube के सरफेसेस का। मीन्स क्या करना है, हमें लिख देना है सिंस हमें दिया हुआ है कि difference, difference between the surface areas, uh, difference between outside and inside surfaces, surface areas and inside surface areas. जो डिफरेंस दे दिया है वो दे दिया है आपको कितना, 88 स्क्वायर सेंटीमीटर, मीन्स यहाँ हो जाएगा 88 सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है, सेंटीमीटर स्क्वायर। अब यहाँ पर जो डिफरेंस होता है वो कैसे निकालेंगे, देखिए जो Surface Area होती है वो होती है टू पाई आर एच। तो यहाँ पर जो आउटर, आउटर जो सरफेस होगा, आउटर जो, अ, Surface Area होगी वही ज़्यादा होगा इनर Surface Area से। क्यों? क्योंकि बाहर वाला थोड़ा सा एक्सपेंड करके होगा, कैपिटल आर रेडियस इसमें यूज होगा। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, डिफरेंस निकालना है ना, तो हमेशा बड़े वाले में से छोटे वाले को माइनस करते हैं। मीन्स आउटर Surface Area में से, आउटर Surface Area में से माइनस करना होगा इनर Surface Area, यही डिफरेंस होगा। और यही आपका दिया हुआ है 88 सेंटीमीटर स्क्वायर। अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, आउटर Surface Area जो होगा वो होगा two pi capital R H, two pi capital R H. H क्या है, height of the cylinder, minus inner Surface Area कितना होगा, two pi small R H. ये दोनों का जो डिफरेंस है वो दिया हुआ है 88 सेंटीमीटर स्क्वायर। अब इन दोनों में से हम क्या करेंगे, टू पाई एच कॉमन ले लेंगे क्योंकि यही कॉमन है, और capital R minus small R equal to हो जाएगा 88, जाएगा 88। अब यहाँ पर जो है वैल्यू पुट कर देंगे तो टू इंटू ये मिलेगा पाई की value twenty two by seven into H की वैल्यू मिलेगी आपको 14, जो हमने यहाँ लिखा है 14, और capital R minus small R equal to हो जाएगा 88। अब यहाँ पर देखिए बोथ साइड्स में हम न्यूमरेटर में कटा सकते हैं, तो यहाँ पर सेवन जा सेवन, सेवन टू जा फोर्टीन कर लेते हैं, और देखिए यहाँ पर और 22 से यदि हम 88 कटाएँगे तो कितनी बार जाएगा, 4 टाइम्स जाएगा, ठीक है। और यहाँ इस 2 से कटाएँगे यदि ये 4, तो 4 टू जा हो जाएगा, फिर टू वन जा टू और ये हो जाएगा टू वन जा टू। मतलब कि कुल मिलाकर के हमें सब कुछ कैंसिल आउट हो चुका है, इधर भी और इधर भी। हमें बस मिलेगा capital R minus small R, इधर मल्टीप्लाई करेंगे तो यही मिलेगा इक्वल टू, इधर क्या बचा, 1 बचा, मीन्स हमें मिल गया ये पहला equation. Capital R minus small R का मतलब दोनों का डिफरेंस, रेडियाई का डिफरेंस जो है वो आ गया 1। ओके, तो ये पहला आ गया। अब बोल रहा है कि volume, volume of the tube is 176 cubic centimetre, तो लिख लेंगे volume of the tube, tube का जो Volume होगा वो होगा 176 सेंटीमीटर क्यूब। तो हमारा फॉर्मूला क्या होता है Volume ऑफ अ ट्यूब का, मतलब कि Volume ऑफ ए हालो सिलेंडर का, वही फॉर्मूला लगाएंगे यहाँ पर, क्योंकि ये जो ट्यूब है वो बीच में से खाली है। ट्यूब रहता है क्या होता है, बीच में से खाली होता है ना, तो ये हालो सिलेंडर का Volume लगाएंगे तो यहाँ पे हो जाएगा pi in bracket capital R square minus small R square H is equal to 176 centimetre cube. तो यहाँ पर अब जो है सॉल्व करेंगे तो देखिए पाई, पाई की वैल्यू पुट कर देते हैं यहीं पर, तो यहाँ पर पाई की वैल्यू हो जाएगी 22 अपॉन सेवन इंटू ये R square, capital R square minus small R square को थोड़ा ब्रेक कर लेंगे और इस तरीके से ब्रेक करेंगे कि capital R square minus small R square को होता है क्या, capital R minus small R, और दूसरे ब्रैकेट में होता है capital R plus small R. Okay, मतलब A plus B into A minus B. यहाँ भी ब्रेक कर लेंगे तो ये हो जाएगा capital R minus small R multiplied by capital R plus small R into H equal to हो जाएगा 176। अच्छा, इस एच की वैल्यू जो है पुट कर लीजिए, सॉरी यहाँ पर, और यहाँ पर जो है एच की वैल्यू कितना है, 14 दिया हुआ है, तो यहाँ पर पुट कर लेंगे 14 सेंटीमीटर इज इक्वल टू हो जाएगा 176। अब यहाँ पर हम कैंसिल आउट करते हैं, जो कैंसिल आउट हो सकता है वहाँ कैंसिल आउट कर लीजिए, तो सेवन जा सेवन, सेवन टू जा फोर्टीन। अब देखिए सभी तरफ लेफ्ट साइड में और राइट साइड में केवल मल्टीप्लाई किया गया है, तो हम दोनों तरफ से कटा सकते हैं यहीं पर। तो इलेवन टू जा ट्वेंटी टू हो जाएगा और ये कटेगा इलेवन से, तो इलेवन हो जाए इलेवन और एक बचा सिक्सटीन हो गया, सॉरी, सिक्स बचा सिक्सटी सिक्स हो जाएगा, इलेवन सिक्स जा सिक्सटी सिक्स हो जाएगा। अब यहाँ पर कुछ कटेगा, देखिए टू से कटेगा टू एट जा, और यहाँ से टू से कटेगा टू टू फोर जा, टू फोर जा एट, मतलब कि बोथ साइड्स में क्या बच गया यहाँ पर, देखिए capital R minus small R बचा है, capital R plus small R बचा है, और आगे यहाँ पर बचा है केवल फोर, ठीक है, फोर बचा है यहाँ पर। तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर फर्स्ट का यूज कर लेंगे, capital R minus small R बराबर वन दिया है तो यहाँ पर वन यूज कर लेंगे तो मिल जाएगा यहाँ पर capital R plus small R into one, मतलब इतना ही रहेगा, इक्वल टू फोर, ठीक है। तो यहाँ पर लिख देंगे यूजिंग वन, ठीक है। तो अब इतना मिल गया हमें, R minus R, R minus, sorry, capital R minus small R बराबर वन और capital R plus small R बराबर फोर। तो इन दोनों को यदि ऐड कर देंगे, इसको मान लेते हैं second, this is second equation, okay. तो एडिंग हमें निकालना है ना कैपिटल आर और स्मॉल आर, इनर रेडियस और आउटर रेडियस, तो ऐड कर दीजिए, एडिंग फर्स्ट एंड सेकेंड, क्या हो जाएगा, देखिए इन दोनों को ऐड यदि करेंगे तो हमें मिलेगा, देखिए लेफ्ट हैंड साइड को लेफ्ट हैंड साइड से ऐड कर लेते हैं, means, uh, R minus, capital R minus small R में ऐड कर लेंगे ये वाली क्वांटिटी लेफ्ट हैंड साइड वाली, तो capital R plus small R हो जाएगा इक्वल टू इधर वाली क्वांटिटी को इधर ऐड करते हैं तो फोर प्लस वन कितना हो जाएगा फाइव, ठीक है। तो यहाँ पर क्या मिल जाएगा, देखिए यहाँ पर स्मॉल आर और स्मॉल आर कैंसिल हो जाएगा क्योंकि दोनों प्लस माइनस है, और फोर आर आर कितना हो जाएगा two capital R equal to हो जाएगा फाइव। तो यहाँ से मिल जाएगा आपको आर इक्वल टू टू से डिवाइड कर दीजिए तो मिल जाएगा आपको five upon two, cancel out करेंगे मिलेगा टू पॉइंट फाइव। तो टू पॉइंट फाइव क्या मिल गया सेंटीमीटर, ये मिल गया आउटर रेडियस, ठीक है। अब इनर रेडियस के लिए इसको पुट कर देंगे किसी एक में, फर्स्ट में पुट कर दीजिए तो मिल जाएगा स्मॉल आर। तो यहाँ लिख लेंगे putting value of R capital R in first, तो कैपिटल आर की वैल्यू है यहाँ पर two point five minus small R equal to one आ जाएगा, और यहाँ से स्मॉल आर इक्वल टू हो जाएगा two point five minus one means आ जाएगा one point five centimetre. So inner radius आ गया वन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। तो लिख लेंगे हेंस सो, uh, आउटर रेडियस, मतलब कि पहले लिख लेते हैं इनर रेडियस ही, inner radius is equal to 1.5 centimeter and outer radius, outer radius is equal to 2.5 centimeter. तो यही दोनों आपके क्या हैं आंसर्स हैं। Thank you so much for watching, bye.